नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Suresh Parihar आप सभी का स्वागत करता हूं इस खास वीडियो में, जिसके अंदर हम आज CBT THERAPY हमारे मन की जो चिंता है, फिक्र है, Anxiety है, डिप्रेशन है, उसको कैसे ठीक करती है, इसको मैं और अच्छे से और आपको समझाने का प्रयास करूंगा, क्योंकि ये एक ऐसा सवाल है वो जो अक्सर सामने आ जाता है और आप सभी में से भी बहुत सारे लोगों ने अलग-अलग जो सवाल पूछे हैं, जिसमें से कई लोगों ने पूछा है कि सोशल Anxiety की समस्या को ये कैसे ठीक करती है। तो ये मैं एक बेसिक आपको सिद्धांत बताऊंगा CBT THERAPY के इससे संबंधित, लेकिन ये सोशल Anxiety जो है उस पर भी बहुत अच्छे से फिट बैठेगा। तो दोस्तों आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको एक बात समझनी पड़ेगी कि हमारा माइंड जो है वो एक कंप्यूटर की तरह है। जैसे आपका लैपटॉप है, आपका कंप्यूटर है या फिर आपका मोबाइल भी है। आपने किसी एक एप्लीकेशन पे बटन दबाया और वो एप्लीकेशन स्टार्ट हुई, खुली। उसके बाद वहाँ पर आपने इस वीडियो पर बटन दबाया और वो वीडियो फिर क्या है कि लोड हुई, डेटा आया इंटरनेट से और आपको वो वीडियो के फॉर्म में और आवाज़ के फॉर्म में स्पीकर काम करने लग गए और स्क्रीन जो है उतनी स्क्रीन पर आपकी वीडियो दिखने लगी। तो ये पूरा जो चीज़ है वो क्या है, ये प्रोसेसिंग है दोस्तों, कि आपने उसको संदेश भेजा और संदेश ने आगे जाकर वो काम कर दिया। इसी प्रकार से आपके आसपास से बहुत सारे संदेश आते हैं, हमारे माइंड में चलते हैं और उसकी प्रोसेसिंग होती है। दोस्तों इस प्रोसेसिंग के अंदर ही पूरा राज है आपकी Anxiety का, आपके डिप्रेशन का, आपकी चिंता का, फिक्र का और यहाँ तक कि सोशल Anxiety का, कि आपके माइंड की जो प्रोसेसिंग है वो अगर बहुत अच्छी हो रही है, बहुत ही पॉजिटिव हो रही है, बहुत ही सही हो रही है, तो आप किसी भी प्रकार की जो परेशानी है उसका अनुभव नहीं करोगे। आप बढ़िया रहोगे, मस्त रहोगे और खुशी के साथ अपना जीवन यापन करोगे। लेकिन आपका माइंड अगर आपके आने वाले सिग्नल को अच्छे ढंग से नहीं प्रोसेस कर रहा, अगर वो थोड़े नेगेटिव वे के अंदर प्रोसेस करने लग गया है, तो आपको परिस्थितियां वही होगी, लेकिन आपको उसका दुख बहुत ज़्यादा होगा, आपको परेशानी जो है वो बहुत ज़्यादा होगी। तो दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग का पूरा खेल है। CBT THERAPY आपके माइंड को अच्छा प्रोसेस करवाती है, उसको पॉजिटिव वे में प्रोसेस करवाती है। कैसे करवाती है? सबसे पहले आप CBT THERAPY को समझते हो।
आप अपने माइंड को समझते हो और फिर उसके बाद में आपकी जो प्रोसेसिंग है उसको समझते हो और उसके बाद में आप उसको सही ढंग से कैसे प्रोसेस कर सकते हैं उसको समझते हो। और ये जो पूरी जो चीज़ें हैं ये CBT THERAPY का बहुत ही एक हिस्सा है, जिसको थोड़ा वक्त ज़रूर लगेगा इसको समझने में, लेकिन आपका जो रिजल्ट है वो बहुत ही शानदार आता है। तो मैं आप सभी से यही कहना चाहूँगा कि आपके माइंड की जो प्रोसेसिंग है वो कारण है आपकी Anxiety का, आपके डिप्रेशन का, आपकी सोशल Anxiety का। और सोशल Anxiety के अंदर दोस्तों कुछ इस प्रकार से होती है कि एक नॉर्मल इंसान नॉर्मल तरीके से बाहर जाता है, समाज के बीच में जाता है, कुछ दोस्तों के बीच में जाता है या मार्केट के बीच में जाता है, या फिर कहीं पर वो खड़े होकर अपनी बात कहता है, सामने कुछ लोग बैठे होते हैं, उसको जरा भी तकलीफ नहीं होती क्योंकि उसकी प्रोसेसिंग सही है। और एक इंसान जिसको सोशल Anxiety है वो यही सारे काम करता है, क्योंकि उसकी प्रोसेसिंग सही ढंग से नहीं हो रही, तो इस वजह से उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है, उसको घबराहट होती है, बेचैनी होती है, चिंता होती है, फिक्र होती है। इस वजह से CBT THERAPY अपनाओ और अपनी माइंड की प्रोसेसिंग को सही पाओ। मैं सिर्फ ये बात आप सभी के साथ में कहना चाहूँगा। अगर आपको CBT THERAPY का पूरा कोर्स चाहिए तो वो हमारे वेबसाइट पर अवेलेबल है और हो सकता है कुछ ही टाइम में जो इसका एडवांस कोर्स है वो भी हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हो जाए। आप हमसे जुड़े रहें। आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, आपकी बातों को कमेंट के थ्रू हम तक पहुंचाएं और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपको इस प्रकार की वीडियो, काम की बातें और चाहिए तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखें, बेल आइकन दबा के रखें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।